तुम लोग लोग नाइट्रीक असेड, सुल्प्यूरीक इसेड, हाइड्रोक्लोरीक इसेड इसपे पूरा एक चैप्टर से है तो वहाँ पे तुम लोग बहुत सारह रेक्सन पड़ेगा जिसमें हम तुम बात बता रहे हैं मैं ध्यान से सुनो एक पूश्चन आता है जू ब इसलिए नहीं रखा जा सकता है उसको डाक लेómoड बॉटल मने रखते हैं वह नाइट क्रीकर आशि मिले हुदा इसलिए उ05 इसलिए वहाँ पे हम लोग प्लेन ग्लास बॉटल में नाइट्रिक एसीड को नहीं रखते हैं. दूसरा चीज है तुम लोग बताया, यहाँ पे अलग है कि नाइट्रिक एसीड इसे स्ट्रॉंग ऑक्सिडाइजिंगे जहें. भईया यह जो ऑक्सिजन दे रहा है, यह क्या करता है? जो आप हैड्रुजन निकालना चाहते हो, उसके साथ यह जूड जाएगा और उसको पानी में बदल देगा. उसको क्या चीज में बदल देगा? पानी में. इसलिए हम लोग नाइट्रिक एसीड को अवाइड करते हैं. क नाइट्रिक ओकसाइड और और नाइट्रोजन डायोकसाइड तो यह जो ध्यान रखना. तो अब हम बता रहें और उक्सिडेशन और डिट्ट्सन में डिफरेंस क्या होता है? तुम लोग सब पढ़ा आ रहा है, वहाँ क्लास 7 से पढ़ता आ रहें. और उक्सिडेशन और बीड strengthened किया चलो देखो दो तो मुर्व सब को पता हुगा तृब किला और इडीसिगन हो रहा है तो रिमूम और अफ लॉगैन को क्या बलाते है औशीडेशाएं उसी तरह भिया यह addition of hydrogen था तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यह removal of oxygen very good ठीक है तो तुम लोगों को यह बात पता है तो यही चीज़ बता रहे थे addition of oxygen भी oxidation हो गया और addition of hydrogen हो गया reduction removal of hydrogen हो गया आपका oxidation तो removal of oxygen हो गया reduction अब एक तीन नया point बताएंगे एक है loss of electron loss of electron भी oxidation क्यलाता है और gain of electron क्या क्यलाता है reduction क्यलाता है यह बात किसको किसको पता था loss of electron oxidation होता है और gain of electron क्या होता है reduction होता है तो यह तीसरा point है जो तुम लोगों को ध्यान रखना है इसके अलावा दो और point है ठीक है वो electro positive और electro negative nature के उपर है addition of electro negative element एडिशन ओफ इलेक्ट्रो नेगेटिव एलिमेंट बहुत इलेक्ट्रो नेगेटिव एलिमेंट क्या हुआ जैसे CL- इस पर क्या चार्ज है माइनस अगर ये किसी में जुड जाता है तो उसको भी हम लोग क्या कहते हैं उसी तरह यहां पर क्या हो जाएगा एडिसन ओफ इलेक्ट्रो पॉजेटिव हो जाएगा इसमें क्या हो जाएगा एडिसन ओफ इलेक्ट्रो पॉजेटिव अब उसी से इसी से एक और बन जाएगा अगर इसमें एडिसन ओफ इलेक्ट्रो नेगेटिव हो रहा है तो रखना है वही तुम पढ़ोगे इसके अलावा भी तुम जो पढ़ोगे वो है oxidizing agent और reducing agent जो oxidation करवाता उसको हम लोग oxidizing agent बुलाते हैं और जो reduction कराता उसको reducing agent बुलाते हैं तो चलो देखते हैं अब यहाँ पे और इसके बाद एक चीज़ और आ जाएगा last में खाली redox reaction ऐसा reaction जिसमें oxidation और reduction साथ साथ होता है उनको हम लोग बुलाते हैं oxidation reaction उनको क्या बुलाते हैं oxidation reaction तो ध्यान से देखो सब बच्चाए आपर sorry redox reaction यहाँ पे दे oxidation and reduction oxidation is a reaction in which oxygen combines with another substance पताइए तुम लोग को either holy or in a part but reduction is a reaction in which a compound is deprived of all or part of the oxygen it contains क्या बूल दिया यहाँ पर फिर से फड़ते हैं but reduction is a reaction reduction क्या है is a reaction in which compound is deprived of all ठीक है क्या और part of the oxygen ठीक है चाहे तो कोई भी oxygen नहीं होगा यह part of oxygen नहीं होगा जैसे यहाँ पी दिखा रहा है क्या ध्यान से देखो पी बी ओ ध्यान देना पी बी ओ प्लस H2 भाईया यह इसका पूरा का पूरा oxygen ले लिया देखिए पी बी अलग हो गया और H2 अलग हो गया तो यह पूरा का पूरा इसका oxygen ले लिया तो वहीं बोल रहा है यहां part of नहीं होगा deprived of all हो गया क्या चीज़ का deprived of all oxygen तो यह क्या हो गया बताओ मेरे को जल्दी से तुम लोग reduction हो गया तुम लोग को पहले ही हम तीन दिन दो दिन पहले बताएं त्री रिडूसिंग एजेंट का नाम क्या-क्या था एक सामने पढ़ाए क्या-क्या था बता हाइड्रोजन था कार्बन था कार्बन मोनकसाइड था वह यह हाइड्रोजन चेंज हो जाता है एच्टूओ में देख लें यहाँ पर कार्बन चेंज हो जाता है कार्बन मोनकसाइड में कार्बन मोनकसाइड चेंज हो जाता है कार्बन डायोकसाइड में तो यह बताया थे तुमको यह सारा reducing agent यह सारा क्या है reducing agent जो कि उसका क्या खिच लेता है oxygen खिच लेता है तो वही जिन यहां बताया है तो उनको reaction पर बस धिहां रखना है अब यहां पर देखो फिर क्या लिखता है दब्सका खिच ले अगजर से परिा कि भी मोग बता है और जुखुके करहें तो टोपरों है और उनको तिम लूग यह इंजियन पिसमांट करो खिच लेखेंट विरेष्ट्स with oxygen to form water first hydrogen to be regard as a kind of chemical opposite of oxygen so the term oxygen was extended to include reaction इसाब कोई मतलब नहीं है बस यहाँ पर यह चीज़ देखो के चीज़ कोई है माइने मायननस चाता है कि यह जो हें कि यहीं oxy the 로 nicon करता है तो तुम लोग को बता निइते हैं हम लोग вним險 अप्रा चुल्री अचैन करते है क्लोरीन जोहें कपड़ा में तुम लोग देखा ओगा कलरर चर्था हम लोग जो कपड़ा पहनते सपे ब्लीचिंग को क्लोरिनGER को किया जाता है। हम में क्लोरिन डाल दिये हैं, यहां फे देखो डिल गाय है। उलटा हो गया मेर से यहां पे hydrogen किसके साथ जुड़ गया chlorine के साथ और sulfur जो non metal है वो क्या हो गया अलग हो गया तो तुम यहां पे देख सकता है दो चीज शाथ साथ हो रहा है यहां पे electronegative chlorine जो है electronegative तो यह वाला जो reaction है हम वह point बताएंगे जब यहां पर आएगा उसके बा यहां पे प्रोसेस इन वीच अटम और अइन लुज़े इलेक्रों तो मुझे पहले ही बता इसे कि लॉस ओफ फेकहर यहां तो देखे थो इधर लिखा हुआ है तो वही चीज़ हम तुमको समझानाँ चारेे तुमको यह clear है, इसलिए हम इधर दिखाए, यहाँ पर यह minus घा दिखाना चाहरा है, loss of electron, लेकिन यह क्या दिखाना चाहरा है, यह दिखाना चाहता है 2 plus यह नीज़ा है कि यह cation बनाया है और cation कौन बनाता है? metal, बनाता है Maytol, और यहाँ पर भी यह अपना दो यह हैंक हो एल्लेक्ट्रों used क्या है, इसीलिए इस पर कौं सा चार्ज है? positive charges पर कौं सा चार्ज है? positive charges बिग्धम सिंफल सा, यह question आता exam में, यही question आता में actually oxygen reaction में, तुम को ऐसे करके दे देगा, क्या धहां से सब अच्छा question क्या रहता है, तुमको हम दे दिये जैड और हम तुमको यहां दे यह जैडन टू प्लस बताओ यहां पर क्या हुआ है दो एलेक्ट्रोन लुज़ वह ठीक है क्वेश्चन में यही आ रहा हुआ या रिडक्शन हुआ वह बताओ तो пок्लियर हो गए यहां पर जैडन से भी जैडन टू प्लस बन गया तो इसका मतलब अगदम क्लियर है कि यहां पर तुम लोग बोला दो एलेक्ट्रोन लूज रूज हुआ है और loss of electron को हम लोग क्या बुलाते हैं? Oxidation आ गया समझ में? ठीक है, very good तो यही चीज़ समझाना था हमको तुम लोगो उसी तरह हमको चलो बताओ तो यहाँ पे Fe 2 प्लस था, ध्यान देना और यह Fe 3 प्लस बन गया क्या हुआ? बताओ Oxidation हो गया Oxidation हो गया, बैया क्या हो गया? Oxidation हो गया तो देखिए यहाँ पे एक electron lose होगा, तभी न 3 प्लस चार्ज होगा तो यहाँ पे एक electron हम lose करा दिये ठीक है? तो यह Fe 2 प्लस से क्या हो गया? Fe 3 प्लस हो गया, तो यही चीज़ बता रहे हैं यहाँ पे Oxidation हो गया फिर यहाँ देखो, Addition of Electronegative आयन तो यही चीज़ हम बताया ने, वहाँ पे इसलिए रोके क्योंकि यह चीज़ क्लियर कर देते हैं, तो तुरन समझ में आ जाएगा तुम लोग यहाँ पे देखो, Addition of Electronegative आयन तो क्लॉराइड जो है, उस पे कौन सा चार्ज होता है, तुम ही लोग बता मेरे को मैनस तो यह Electronegative आयन, यह कौन सा आयन है? Electronegative जो सब के बुक में भी एंफिर बोल रहे हैं, यह मत सोचना तुमारे बुक में नहीं है सब के बुक में है, तुम लोग देखो, अपने पेज परटा के तुमको भी दिख जाएगा Addition of Electronegative आयन, यहाँ पे देखो भी यह FeCl2 था, इसमें Cl2 और जुड गया, और यह FeCl3 बन गया, बैलन्स करेंगे हम लोग, लेकिन यहाँ पे देखें, हम लोग जान ले कि Cl2 जो है, वो Electronegative आयन है, कैसा आयन है, Electronegative आयन है, जिसको, जो जूड गया इसके साथ, और Addition of Electronegative आयन को, हम लोग क्या बुलाते हैं, यह Element को, हम लोग क्या बुलाते हैं, Oxidation समझ में आ गया तुम लोग को? आभी तीसरा एक्जामपल पे चलते है, Removal of Hydrogen, एक साथ सिंपल सा चीज़े भीया, Addition of Oxygen हो गया अगर Oxidation, तो Removal of Hydrogen क्या हो जाएगा? अच्छा, यह बात देखो, यह एक तरह का दोनों reaction हो जाता है, मतलब भीया, यहाँ पे अगर Removal of Hydrogen हो रहा है, तो साथ में देखो क्या हो र और Addition of Electro Positive आयन को क्या, Negative आयन को क्या बुलाते है, बताओ, भीया यहाँ पे देखिए, आप बोले कि Hydrogen हो गया, ठीक है, Hydrogen सलफर के साथ हटा, लेकिन जुडा किसके साथ? Chlorine, Chlorine, Chlorine कैसा आयन है, Negative, Electro Negative, और Addition of Electro Negative आयन को क्या बुलाते है, Oxidation, Oxidation, और यहाँ पे Hydrogen हट भी गया, तो Removal of क्या है, Removal of Hydrogen, और Removal of Hydrogen को क्या बुलाते हैं हम लोग, Oxidation, Hydrogen, और Auramayong, Hydrogen, शंपर के साथ हटा, तो किसके साथ जुड़ गया? Chlorine, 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 Oxidation, भी हो रहा है, Oxidation भी हो रहा है और क्या हो रहा है, Reduction भी हो रहा है, passiert chef, of reaction को हम लोग कौन सा reaction बुलाते है redox reaction, क्या बुलाते है redox, तुमको दिखाएंगे आगे जाके redox का यही example भी देगा तुमारे book में, तो यह चीछ ध्यान रखना है यह बहुत important reaction है, यह तुम लोग को याद करना है, कुछ नहीं हो रहा है बस बहुत simple सा चीज़े, H2S था साथ में, chlorine react करा है तो भाईया, chlorine जो है, इसके साथ जूड जाता है, HCl बना लेता है, और sulfur metal अलग हो जाता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्या हो गया hydrogen, जो है, hydrogen sulfur से हड गया है, removal of hydrogen को क्या कहते हैं oxygen, और उसी तरह यहाँ पर देखिए, यहाँ पर chlorine के साथ hydrogen जूड गया, chlorine के साथ hydrogen जूड गया, तो addition of hydrogen को क्या बुलाते हैं? reduction reduction बुलाते हैं, तो देखिए, reduction भी हो रहा है, और oxidation भी हो रहा है, और क्या हो रहा है, oxidation भी हो रहा है, तो यहाँ पर hydrogen हट रहा है और यहाँ पर hydrogen जूर रहा है तो reduction, oxidation साथ साथ हो रहा है तो इसलिए इसको क्या बुलाते हैं हम लोग? Redox बुलाते हैं ऐसे यह समझाने के लिए बोल रहा है इसलिए यहाँ पर हम ले लिए ठीक है? example को इसमें इसलिए लिए क्योंकि यहाँ पर आप सब दिख रहा है कि loss of hydrogen हो रहा है लेकिन अगर loss हो रहा है तो कहीं पर add भी हो रहा है वो भी तो देखिए तो इसलिए हम पहले ही बोल दिये तुमको जहाँ दोनों reaction साथ साथ हो रहा है उसी तरह इसका contradictory हो गया यहाँ addition of electro negative है तो removal of क्या होगा? electro positive तो यहाँ पे तुम लोग देखो के आई था साथ में ठीक है और H2O2 hydrogen peroxide H2O2 क्या हो गया? hydrogen peroxide तो भाईया यहाँ पे देखिए आयोडीन जो है वो क्या हो गया? अलग हो गया तो यहाँ पे यही बताना चाहरा है क्या? potassium iodide is oxidized to iodine ठीक है? यहाँ पे कौन positive आयन है? K+. यहाँ पे कौन है? K+. potassium iodide is oxidized to iodine by loss of K+. यहाँ पे K के साथ जोड़ा था अब हो क्या हो गया? हड़ गया तो यहाँ पे यही बताना चाहरे है तुम लोगो और कुछ गुरीन है तो ऐसे करके एक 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 इसामपल इसलिए बता रहे हैं क्योंकि इससे question आता है तुमको आएगा बोलके give a reaction to sow oxidation by removal of electropositive iron तो तुमको यह वला लिखना पड़ेगा सब के book में हैं तुम लोग प्लीज पेस बलटा के देखो तुम लोग को भी मिल जाएगा और रहा यह दो पार्ट यह जो दो पार्ट है सब अपने book में देख लो और इस पूरे दोनों पार्ट को star मार कर लो इससे question आना ही आना है वो भी name the following में और जो बच्चा लोग गलती ही करता है क्योंकि पढ़ता नहीं है ठीक से, क्यों important है चलो करके ध्यान से सुनना और समझना सबसे पहला है oxidizing और reducing में difference क्या है वह यह an oxidizing agent is one that oxidizes other substance either by accepting electron or providing oxygen और an electroposit तो जितना चीज़ अभी पढ़े वो सारा वापिस बता देगा तो oxidizing agent वो होता है जो किसी भी substance को oxidize कर देता है तो आब हम तुम से पूछेंगे name some oxidizing agent तो तुमको उसको category में डिवाइड कर देना solid, liquid or gas में तो solid oxidizing agent का नाम क्या क्या है देखो ध्यान से MnO2, red, lead, PB3O4 को बुलाते हैं लिखना है तो लिख सकते हो तुम लोग PB3O4 को red, lead बुलाते हैं PB3O4 को red, lead बुलाते हैं फिर है तुमारा PB2, potassium permagnate KmNO4, potassium dichromate bleaching powder bleaching powder का formula होता है CAOCl2 bleaching powder भी अब जो भी हम तुमको chlorine के बारे में बताए थे oxygen के तरह chlorine भी जो होता है oxidizing agent होता है oxygen के तरह chlorine भी क्या होता है oxidizing agent होता है bleaching के काम आता है तो हम तुमको बस इतना सा बात बता दे रहे हैं तुम देखना गैस में होगा chlorine का नाम देखने चाए है न यहाँ पर गैस में यहाँ पर क्या चीज़ का नाम है chlorine का नाम है यह चीज़ ध्यान रखना अब चलो start करते भी हाँ question कैसे आएगा तो यहाँ पर तुम लोग देखेगा liquid name है liquid oxidizing agent ठीक है जो कि यहाँ पर क्या क्या नाम दिया भाई hydrogen peroxide concentrated nitric acid अभी तुम लोग पढ़ा था जो बताई है हम लोग को मुसकान खेशा भी बताया कि nitric acid जो होता भी हाई strong oxidizing agent तुम ही लोग बोला था तो देख ले बोलेगा ऐसे करके question आ सकता है name है acidic acidic oxidizing agent acidic liquid oxidizing agent तुम लोग यहाँ लिख सकता है nitric acid, sulfuric acid bromine acidic नहीं होता है वो neutral होता है bromine आगे neutral category में तो गैस में देख क्या क्या आ रहा है oxygen आ रहा है, ozone आ रहा है name है triatomic oxidizing agent क्या लिखेगा बता name है triatomic oxidizing agent ozone ozone तो यह सब topers बनाजी का question है कि अलग छाटना है तो यह सब जो detail में एकदम पढ़ आया book को अच्छे से वो लोग answer कर पाएगा gases में क्या हो गया ozone आ गया ozone तो ठीक है भी या लेकिन triatomic का मतलब यह oxygen है, chlorine है, sulfur, dioxide है सब है लेकिन ozone जो होता है वो O3 होता है ozone जो होता है loss of electron होता है तो यहाँपे देखतो क्या हो रहे है gain of electron यहाँपे क्या हो रहे है gain of electron अच्छा जर्जी से यह बताओ तो यहाँपे यह क्या हो रहे है FE 3 plus से FE 2 plus में change हो गया इसका मतलब यह क्या है reducing reduction हो गया तो बस यहीचीज़ तुमको समझना था चलो आप समझ गया हो तुम लोग तो यह रियक्शन सुम लोग देखो सेम वही चीज़ है खाली क्या करना है यहां पर देखिए यहां पर यह हाइड्रोजन जो है उसका ऑक्सीजन खीच ले रहा है तो रिमूबल ऑफ ऑक्सीजन को क्या बोल दिया औक्सीडेशन रिमूबल ऑफ ऑक्सीजन को रिड़क्सन बोल दिया फिर एडिसन अर्ण एडेक्ट्रोपॉजिटीव आइन तो यहां पर एलेक्ट्रोपॉजिट्यटीव आज ग़ быстр subjected sagen है इसका ऑडविव छो जारे है लाटए reducing agent, जो reduction लाता है या उसको reducing agent कहते हैं, कैसे reduction लाता है, यह पांचों step करके, चाहे तो वो क्या करेगा, addition of hydrogen करेगा, या removal of oxygen करेगा, addition of आपका electropositive ion होगा, या removal of electronegative ion होगा, यह सारा से क्या होगा reducing, यही इच लिखा है यहाँ पर, अब यहाँ पर आजो, देखो क्या बोलता है, फिर यहाँ पर है hydrogen, देखो hydrogen peroxide जो है, दोनों में आ रहा है, hydrogen peroxide दोनों में आ रहा है, तो तो सकता है कौन, ऐस इसी तरह carbon, metal like gene, aluminium, copper, Na, stannous chloride, SNCL2, यहाँ पर लिया भी था इसको यूज, देख, SNCL2, फिर गैस में क्या क्या आ रहा है, hydrogen sulfide आ रहा है, carbon monoxide आ रहा है, sulfur dioxide आ रहा है, sulfur dioxide इधर भी था, देख ले, ammonia आ रहा है, ammonia जो होता भी है, वो क्या होता है, reducing agent होता है, ammonia chapter भी class 10 में पढ़ो होगे, वो क्या कर देता है, metals को reduce कर देता है, metal को क्या कर देता है, reduce कर देता है, तो यही चीज़ यहाँ पर बताया है, और कुछ नहीं है, last topic आता है redox reaction, बस definition ही पूछता है और कुछ नहीं, और एक example, तो क्या लिखते definition में, when oxidation and reduction takes place simultaneously, ठीके हो ऐसे reaction को हम लोग क्या बुला को बोले थे कि Jaden वाला था, यहाँ पर देख, यहाँ पर तुम देख सकता है, CuO है और H2O है, तो यहाँ पर यहाँ पर क्या कर रहा है, reduced हो गया यहाँ पर क्योंकि इसका oxygen हड़ गया, और hydrogen पानी जूड गया oxygen के साथ, तो यह क्या हो गया, addition of oxygen हो गया, तो इसको हम लोग क् साथ साथ होता है, उसको हम लोग कौन सा reaction मुलाते है, reduction, यह रहा, यह वाला देख आ गया, H2, HCl2 है नहाँ पर देख, HCl बन गया और sulfur अकेला हो गया, तो यह सारा ही चित तुम को बताना था, और कुछ भी नहीं है, तो definitions हो गया, reaction हो गया, और साथ में तुम्हारा क्या हो नीमदी-following का कुछ question यहां से हो गया, तो तुमको पहले ही बता देते है, यह important है, नाम याद करना है, कुछ अगर तुमसे पूछ लेगा oxidizing or reducing agent का नाम बताओ, और difference, oxidation reduction में और oxidizing reducing agent में, खतम हो गया, और कुछ भी नहीं है, कीक है?